तो क्या बना तो हम तोबारी एक बिंती नहीं सुन सकते तो क्या बात है तो राजा हरी शंद्र की आँखों में आशु आखों के बुले ने तोबारा राजा एक बिंती है नांता हमारी तो रिख सरया क्या होई तुम्हारी गुड क्या तो रिख सरन सकते झसे सर धे तो मनिन्क Tomorrow एक बिंती है तो राजा हमारी तो हम प्या दोले के जोलें तो रिख सरनIE मेरी पिरता के नद्रादा दी के चीचिति कर दो प्रिम द्रादा कहां कि हमारी आपसे यही एक बिनती है कि हमारी प्रजा को कभी दुखी मत रखना क्योंकि मैंने अपनी प्रजा को कभी दुखी नहीं रखा और माराज ये बात सकती है कि राजा वो मर जाए और दुख जो खुद प्रजा पे तौले और चुगिल खोर पे इमान अमरे जो अमिरत में बिसा भूले मुखीया पन को प्रजान अमरे जो आपसे में रारी करावे और पक्षपात की बात करे जो नीच उनाए पनावे राजा ऐसा मर जाना चाहिए जो अगर अपनी प्रजा को प्रजा के पुत्र के समान नहीं रखती वो उस राजा का कोई अपने ही राजा रहने का मुखीया को पंच को प्रजान को मर जाना चाहिए जो नीच को छोड़ करके पुरीच को अपना रहा है ऐसे पिता को मर जाना चाहिए जो बेटे को नहीं पढ़ाता है और ऐसे बेटे को मर जाना चाहिए जो पाप की सेखी शानी को गटाता है और ऐसी पैनी को मर जाना चाहिए जो दिर से कुल की नव कटा दे ही जो ऐसे भाई को मर जाना चाहिए जो हिस्सा पे भाई को परवा दे और ऐसे गाइट को मर जाना चाहिए ऐसे सास्त्री को मर जाना चाहिए जो सराप और मदिरा पीकर के कथा वारुत कहता है और उससे पहले नरग में बो जाए तो उसे बुलवाता है कि कथा भगवान की है और इस पर अगर हम तारू हो भजरा मासपा खागर के अगर कथागों सुनाएगे हमारा इसमें कोई पुर्म नहीं है कथाग करवाने का पुर्म नहीं है कथाग केने का भी कोई पुर्म नहीं है कि मैंने अपनी प्रजा को कभी दुख नहीं दिया को हाथ जोट करके मेरा यही आम से नवेदन है कि मेरी प्रजा को कभी दुखी मत रखना इतना कैकर के मारा अज़र हरिश्चंदर आगे बड़े तो कहने लगे कि चलते चलते अपनी जनम भूमी को प्रणाम को करें